makar rashi 2021 मई का महीना कैसा जाएगा? तो मकर राशि वाले जितने भी लोग मकर राशि के हैं हॉरोस्कोप के पॉइंट ऑफ व्यू से, हॉरोस्कोप के हिसाब से जिनकी भी मकर राशि है ये उनका प्रिडिक्शन है, सन साइन से कंफ्यूज मत कीजिएगा। तो जिनका भी मून साइन मकर राशि है उनके लिए मई का महीना हम देखते हैं थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग जाएगा। किस टर्म में? आप शायद चाह रहे हैं कि बहुत समय से आपका कोई प्लॉट या घर बिक जाए पर वो नहीं बिक पा रहा, आपका पैसा कहीं फंसा हुआ है। ये एक योग है, प्लॉट वाली बात जो मैंने करी, मेन जो एक क्रक्स निकल कर आता है इस महीने का वो यही आता है कि आपका पैसा कहीं फंसा हुआ है और उस पैसे का आप चिंतन ज्यादा कर रहे हैं कि वो मुझे मिल जाए और वो पैसा नहीं मिल रहा और पैसे की जरूरत भी आन पड़ी है, इसीलिए आप बहुत चिंतित रहेंगे, आप बहुत परेशान रहेंगे। तो इसीलिए मैं आपसे कहना चाहती हूँ, जो नहीं है या जो नहीं मिल रहा है या पैसा चाहिए और पैसा है नहीं, यही पॉसिबिलिटी है। या तो पैसा फंसा हुआ है और वो आपको मिल नहीं रहा, या आपका प्लॉट या आप घर आप बेचना चाहते हैं वो बिक नहीं रहा, किसी ने उस पर कब्जा कर लिया है, और या फिर पैसा चाहिए और पैसा मिल नहीं रहा। काश मेरे पास पैसे होते तो मैं ये करती, मैं वो करता। इस तरीके की थॉट आपको इतना परेशान कर देंगे कि आप एक डिसअपॉइंटिंग जोन में चले जाएंगे, चिड़चिड़े हो जाएंगे, किसी से मिलना नहीं चाहेंगे, अपने आप को काट लेंगे एंड अल्टीमेटली क्या होगा, अल्टीमेटली सब आपको छोड़ देंगे। तो अगर आप चाहते हैं कि कोई आपको न छोड़े तो आपका भी तो फर्ज कुछ बनता है। हर रिश्ता टू वे होता है, वन वे कोई रिश्ता नहीं होता। तो आपने ये ट्राई करना है कि पैसों की परेशानी मैं मानती हूँ बहुत ज्यादा होती है, सब कुछ अफेक्ट कर देती है, लेकिन फिर भी आपने संयम को बनाए रखिए, मेहनत करते जाइए। अगर आपको उतने पैसे नहीं मिल रहे जितना आप सोच रहे हैं तो उससे कुछ कम मिल जाएंगे, जीवन निर्वाह तो हो जाएगा। इतनी बुरी हालत नहीं है इस महीने आपकी कि आपका जीवन निर्वाह ना हो, खाने पीने को ना मिले, नहाने धोने को ना मिले, कपड़े पहनने को ना मिले। ये तो उन लोगों के लिए मुश्किल बात है जिनको ये बेसिक नीड्स ऑफ लाइफ भी ना मिले। आपको वो सब अवेलेबल होंगे लेकिन फिर भी आप चिंतित होंगे। तो प्लीज शुक्रिया कीजिएगा, धन्यवाद कीजिएगा ऑलमाइटी को कि मुझे, मैं उठ पा रही हूँ, सुबह उठ रही हूँ, नया दिन देख रही हूँ, मैं देख रहा हूँ, खाने को मिल रहा है, पहनने को मिल रहा है, मेरे निज जन मेरे साथ हैं जिनसे मैं प्रेम करती हूँ, करता हूँ। इतना भी बहुत है। संतोष बनाए रखेगा, क्योंकि संतोष ही इस महीने आपका परमो धर्म है, ठीक है। संतोष ही आपको धन देगा, संतोष ही आपको प्यार देगा, संतोष ही आपको शांति देगा, ठीक है। तो समझ लीजिएगा इस महीने आपकी परीक्षा चल रही है और उस परीक्षा में मैं तभी उत्तीर्ण होऊंगा या उत्तीर्ण होंगी जब मैं संतोष बनाए रखूंगा, ठीक है। इस तरीके से अपनी दृष्टि को चेंज करके अगर इस महीने चलेंगे तो हो सकता है मिरेक्युलस कुछ रिजल्ट्स देख लें आप, क्योंकि चमत्कार होते हैं। अगर आपके साथ हो तो हमें लिख के जरूर बताइएगा। अब हम आ जाते हैं रोगों की तरफ। तो रोग कुछ नहीं है, मानसिक है, मानसिक टेंशन है। और ज्यादा सोचेंगे, ज्यादा ऐसा सब करने लगेंगे तो मैं आपको बताऊं, डॉक्टर्स भी बोलते हैं जो बहुत ज्यादा स्ट्रेस लेते हैं ना, उनके बाल भी बड़े झड़ने लगते हैं, साथ ही उन्हें चक्कर भी बहुत आने लगते हैं। और जो बहुत एक्सेसिव ऑफ स्ट्रेस लेते हैं उनके दिमाग और कान के बीच में कोई जगह होती है जहां पे कोई प्रॉब्लम क्रिएट होनी शुरू हो जाती है। मेरे को क्लाइंट्स मिले हैं जिन्होंने मुझे अपनी ये परेशानी बताई है, तो मैं उनसे सुनने के बाद ये चीज आपको कन्वे कर रही हूँ कि सिर्फ स्ट्रेस की वजह से उन व्यक्तियों की ये हालत हुई है। तो आप प्लीज अपने स्ट्रेस को बढ़ने ना दीजिए, बेकार बातों का चिंतन मनन छोड़ दीजिए, जो है उस पर दृष्टि रखिए। जो नहीं है उसके लिए रोना, उसके लिए टेंशन लेना छोड़ दीजिए। और ये सिर्फ इसी महीने की प्रेडिक्शन है, तो नेक्स्ट मंथ चेंज हो जाएगी। तो तीस दिन का सब्र तो आप बनाकर रख सकते हैं, इतने ज्यादा शक्तिशाली तो हैं आप, है ना। तो आप संयम रखिए, संतोष रखिए, क्योंकि ये संयम और संतोष ही इस महीने का जवाब है आपके लिए, ठीक है। अब हम आ जाते हैं लकी कलर पे। तो लकी कलर आपके लिए आ रहा है व्हाइट, जो आपको शांति प्रदान करे, ठीक है। एंड लकी नंबर आपके लिए जो निकल कर आ रहा है वो है नाइन, जो आपकी बुद्धि को जागृत रखे। देवगुरु बृहस्पति का आप तो सबको पता चल गया होगा, मैं बार बार बोलती हूँ, है ना। तो ये सारी चीजों का आप यूज कीजिए और इस महीने को अपनी समझदारी से व्यतीत करके शुभ बना लीजिए, ठीक है। Thank you.